हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल आज हम NCRT की बुक है मेरे पास इसमें से चैप्टर नंबर फाइव आपका है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन यह क्लास 10 की बुक है आपका चैप्टर 5 है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन इसके हम बात करने वाले हैं इसमें कौन-कौन से important questions आपके exams के view से वो देखने वाले हैं देखे वैसे तो यह chapter अर्थमेटिक प्रोग्रेशन जिसको हम AP Series भी बोल देते हैं, यह पुरा चेप्टर है आपके लिए बहुत important है, इसमें 1, 4 marks का question आता है, कोई 1 mark का question आ जाता है, कोई 2 marks का question भी आ जाता है, means कई बार इसमें से 4 और 1, 5 marks के question पूछ लिए जाते हैं, कई बार 4, 1, 2, सारे question, means 7 marks के question पूछ लिए जाते हैं, कई बार 4 और 2, 6 marks के question भी पूछ लिए जाते हैं, चलिए देखते हैं इसमें से आपके exams point of view से कुछ important questions देख लेते हैं जिनको आप अगर solve कर लेते हैं तो बाकी questions आपके लिए बहुत ही easy हैं अगर कुछ exam में आता है उससे बाहर तो चलिए देखते हैं वैसे ये बहुत ही important questions हैं और देन मैंने आपको questions question papers भी solve करके बतायों हैं वो भी आप देख लीजिए आपके लिए बहुत easy रहेगा चलिए देखते हैं यहाँ पे आप सबसे बहले अपनी book को ठालेजिए वहाँ पे अपने important questions mark कर लेजिए आप page number 102 open कीजिए इसमें आपके पास है example number 3 example number 3 is very important आपको यह especially आपको यह चीज़ देखनी है कि आपको अपने hand से इसको solve करके देखना है then आपको कोई भी question जो है वो किया हुआ कभी नहीं भूलता है अगर आप खुद अपने hand से solve करके देखते हैं अगर आप only videos देखते हैं यह आपने कुछ लिखा हुआ है means यह example करवाई हुई है यहाँ पर आपको हो गया कि यह मुझे समझ आ गया बट नो आपको जब exam में आप जाओ गए तो यह भूल जाती है अफिर आप सोचते हैं कि यह कैसे भूल गई मैंने तो बहुत अच्छी करां से की थी कहां गया क्या ना आगे अगर आपने इसको रिटन फॉर्म में किया है तो यह आपको कभी नी भूल थी exam में आपको next step अपने आप याद आ जाते हैं चलिए हम next देख लेते हैं example 3 आपकी important है then next example number 5 इसी page भी है आपकी example number 5 next important है आपकी next 103 page की उपर आपकी example number 7 that is important question एक्जैम्पल number 8 that is also same important question आप note करते जाहिए अपनी बुक के उपर मार्क करते जाहिए जैसे मैंने यह important mark किया हुआ है वैसे ही आप इसको अपने important mark कर लीजिए चलिए then हम page number 106 पे आजाते है 106 पे आपकी यह 5.2 exercise है आप इसमें देखिए question number 3 यह important question है most important question है इसमें से यह two parts हों है वैसे ज्यादा important है मैंने mark किया हुआ है next देखिए question number 7, 8, then 10, 12, 13, 14, 16 यह सारे important questions है इनको आप अपनी बुक पे as it is mark कर लीजिए यह very very important questions है आपको इसको बहुत अच्छी तरह से समझना है then इसको solve करके खुद देखना है खुद solve करना है अपनी notebook के उपर इसको चलिए यह four marks के question कई पर पूछ ले जाते हैं friends से बहुत ही important questions है आपने mark कर लिए आपनी बुक के उपर इनको चलिए हम next देख लेते हैं friends आपको यह सारे questions जो है इनकी अलग से मैंनो solution दिया हुए आपको इसकी videos बनी हुई है मिरे पास अलग-लग separate separate सारे questions की तो इसके जो link है आपको description box में मिल जाएंगे आप वहां से इसका solution देखे बहुत ही easy है बहुत easy वेसे मैंने इसको समझाया हुआ है I hope आपको समझा आज जाएगा easily चलिए यह सारे important questions मैंने solve करके आपको बताएं description box में उसका link given है आपको okay then next important question हमार पास आता है example number 12 friends आप इसको mark करते रही है साथ साथ आप अपनी book के उपर इसको ची तरह से देख लीजिए mark कर लिजिए next आप page number 112 पे आजएए इसमें exercise 5.3 आपकी आज़ती है question number 3 question number 3 is equally important इसके सारे parts से important है आपने इसको अपने आप करके देखना है अगर आपको कोई भी चीज videos में से कुछ भी समझे नहीं आता है आप मुझे comment कीजिए I will help you as soon as possible next question number 5 important question है very important question then question number 9 is also very important question mark करते रहिए friends question number 10 is also very important question then question number 12 question number 14 is equally important ये आपके पास important questions की list है question number 18 is also important I hope आपने अच्छी तरह से mark कर लिए चलिए मैं आपको 2 seconds दे देती हूँ आप mark कर लिजिए इसको अच्छी तरह से this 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 हो गया आपका then next देखिए आप आपके पास आती है exercise 5.4 ये 115 number page है मेरे पास इसमें आपका है question number 4 ये देखिए ये question important है और 2016 में exam में आया भी हुआ है 2016 के question paper को आप देखते हैं तो इसमें आया हुआ है इसकी भी video आपको description box में गिवन है link वो आप देख सकते हैं ये सारे important questions की आपको videos मिल जाएंगे और बहुत अच्छी तरह से वो मैंने explain किया हुआ है आप इसको देखिए और मुझे comments करके जरूर बताइए कि आपको कैसे लगे आपको समझ आई है नहीं आई है या कुछ जहांपे भी आपको problem आई है वो भी आप मुझसे पूछ सकते है comment box में next देखिए यह आपने सारे important questions देख लिए then हम देख लेते हैं कि formulas आपने कौन-कौन से specially learn करने है यहाँ पर आपके पास यह formula है a plus n minus 1d s is equal to n by 2 2a plus n minus 1d s is equal to n by 2 a plus n यह जो चीज है यह three जो मैंने mark कर लिया है आपने as it is ऐसे underline कर लेना है ठीक है friends आपने इपने book पे इसको underline कर लिया है जैसे मैंने इसको underline किया हुआ है ओके आपने इसको specially learn करना है आपको यह याद रहने चाहिए कभी नहीं भूलने चाहिए because सारे questions में यह two four three और यह formulas apply होने वाले हैं सारे ही questions में यह formulas आपको apply करने हैं इनको ध्यान से देख लेना याद रखना next देखिए जैसे मैंने यह अपने book के ऊपर ऐसे लिख लिए इस तरह से यह तीनों formulas को अलग से लिख लिए अभी आपके पास pencil आपके hand में है book आपके hand में है अभी जैसे मैंने इ जब यह line आपको नजर आएगी तो आपको यह formula एक बार जरूर पढ़ा जाएगा आपसे यह कभी नहीं भूलेगा आपको जब आप exam में जाओगे आप इसको लिखके जूर देखिए अपनी notebook पे जरूर लिखिए जब भी आप question करने बैठते हैं आप यह मत सोचे कि हम practice कर तो हम जस्की values पूट कर लेते हैं और इसको formula को हम लेए लिखते हैं हमारे practice हो रही है तो हम इसको छोड़ देते हैं नहीं आप इसको भी लिखिए विकॉस आप exam में इसको लिखने वाले हैं आपको habit होती है इसको लिखने की देन जितनी बार आप इसको लिखते हैं उतनी important questions पता चल गए हैं आप इनको अच्छी तरह सी important questions आपने mark कर लिए अब आप अपने description box में जाएए वहाँ पर ये सारे जो questions है important questions इनकी वीडियोस हैं आपके पास उनके link है आपके पास उनको open कीजिए उनको समझने की कोशिश कीजिए जो भी question नहीं समझाता है आप please मुझ जैसे भी आप पुछेंगे मैं आपकी help करूँगी जितनी जल्दी हो सका जैसे as soon as possible I will help you कि ओके फ्रेंड्स थैंक यू हैव नाइस टे